चेप्टर सेवेन, स्किल नमबर फोर, प्रोस्पेक्ट के साथ फॉलो अप करना है, नेटवर्क मार्केटिंग में सौभागे फॉलो अप में है, फॉर्चिन फॉलो अप के अंदर है, मुझे लगता है कि एक सच है, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग में ज्यादा तरलोग फॉलो अप नहीं करते हैं, यदि आप इसी स्किल्स में मास्टर होना चाहते हैं, तब आपको कुछ महत्पुन धार्नाओं को समझने की आवश्यक्ता है, धार्ना नमबर फॉलो अप मतलब, आप वो कर रहे हैं जो आपने कहा था कि आप करेंगे, यदि आपने कहा था कि आ समय पर कॉल करेंगे, तब आप करें, नेट्वर्क मार्केटिंग प्रोफिशन ऐसे लोगों से भरा हुआ है, जहां लोग एक मिनिट में उत्साहित हो जाते हैं और अगले चरण करने के समय गायब हो जाते हैं, अपना वयापार इलेक्ट्रोनिक कैलेंडर के अनुसार चला और एक व्यक्ति का नाम चक, जो मेरे पिता के साथ 10 बज़े की मिटिंग के लिए आये थे, उस समय नौ बज़कर 55 मिनिट हो रहे थे, और मेरे पिता अभी तक आफिस में नहीं थे, मैंने चक से बात की और कहा, कि मुझे यकी हैं कि मेरे पिता जल्द ही आते होगा, ठीक 10 10 बज़े चक उठे और कहे, अभी 10 बज़ रहे हैं और आपके पिता अभी तक यहां नहीं है, अगर वह मिटिंग फिल से रखना चाहते हैं तो मुझे कॉल करें, मैं विश्वास नहीं कर सकता था, कि वह मिटिंग समय के लिए सिर्फ 30 सेकंड के बाद जाने के लिए इतना प्रास्ता तैकर के ओफिस आये थे, मैंने उनसे कहा, मिस्टर चक मुझे यकीन है कि वह किसी भी मिनट यहां होंगे, आपको जाने की जरूरत नहीं है, और फिर उन्हेंने जो कहा, मैं कभी भूल नहीं सकता, उन्हेंने कहा, बेटा आप या तो जल्दी आते हैं या देर से जाते हैं, वहां लेट हैं और मेरा समय कीन्ती है, अगर मिटिंग फिर रखना चाते हैं तो मुझे कॉल करें और वह चले गए, मेरे पिता चक से मिलने की उमीद में दस बच कर दस मिनट पर आपिस आये, और जो हुआ मैंने उन्हें बताया और जितना मैं चौग गया, वह सालों से ध्यान दिया कि मेरे पिता मिश्टर चक से मिलने के लिए हमेशा समय पर आने लगे, इस कहानी में क्या सबक है, मेरे लिए सबक ये था कि लोग उस व्यक्ति का सम्मान करते हैं, जो वह करता है और जो वह करने को कहता है, जो वह करता है, जो वह करने को कहता है, करने का दूसरा समय पका करें धाड़ना नंबर दो एक्सपोजर होने का एक मातर कारण अगला एक्सपोजर सेट करना है जब मैंने शुरुआत की थी तब मैं हर प्रदर्शन को यह कहकर समाप्त करता था कि आप क्या सूचते किसे ने मुझे नहीं बताया कि मैं जो कर रहा हू वो सबसे खराब चीजों में से एक थी यह एक समान्य बात कहने के समान थी पर मेरे परड़नाम बहुत बुरे थे मैंने अपने शुरू के सलाकारों में से एक से मदद करने को कहा और उन्होंने कहा कि एरिक एक प्रदर्शन होने का एक मातर कारण अगली प्रदर्शन को पक करने के साथ पूरा करो गए तब प्रोस्पेक्ट आउसर देखने के बारे में शिक्षित हो जाएगा और वह अच्छा निर्ने लेगा मेरे दिमाग में जो लक्ष था बदल गया अब मैं प्रोस्पेक्ट को जॉइन कराने को छोड़कर अब मैं अगले मीटिंग के साथ दूस बात की कैसे प्रोस्पेक्ट को अपने आउसर को दिखाने के लिए प्रोफेशनली आमंतरित करें इस प्रक्रिया के अंत में हम कई चरणों के माध्यम से अगले प्रदर्शन को पक्का करते हैं जिसका अर्थ है फॉलो अप कॉल जो आपका अगला अपॉइंट्मेंट होग जब आप प्रोस्पेक्ट को कॉल करते हैं आप उनसे पूछते हैं कि क्या आपने दिये हो टूल्स को देखा वह कते हैं नहीं मैंने नहीं किया था वह कहेंगे हाँ मैंने किया था आये देखे कि आप दोनों मामलों में अपने प्रदर्शन को कैसे पक्का करेंगे यह दिव लोगा यह आपके अच्छे संबन बनाने में मदद नहीं करेगा जवाब देने का बहतर तरीका यह है कि ठीक है मैं समझता हूं कि कभी-कभी जीवन व्यस्त हो जाता है आपको क्या लगता है कि आप निश्चित रूप से कब कर सकेंगे जब आप यह कह सकते हैं कि निश्चित करके अगला समय पक्का करें जब आप समय पक्का कर लें उस पर अपनी अगली कॉल का दिन और समय भी शामिल करें और फिर उन्हें कॉल करें और पूछे कि आपने कहा था कि आप कर लेंगे यदि आप उन्हें निर्धारित समय पर कॉल करते हैं और वह अब भी उन टूल्स को नहीं देख पाते हैं तब आप उपर बताई गई प्रक्रिया को दोह रहें जब तक वह नहीं देख लेते हैं याद रखे हों अगला समय निर्धारित कर रहे हैं और आप प्रफेश्टल की तरफ फॉलॉअप कर रहे हैं जैसा कि आपने कहा था कि आप करोगे यदि आप प्रफेश्ट को कॉल करते हैं और वह कहता है कि तब आप उनसे कुछ बुद्धिमान सवाल पूछेंगे सबसे पहली बात आप ये नहीं पूछेंगे कि आप क्या सोचते हैं ये आपके प्रोस्पेक्ट की पसंद जानने का सुराग देगा अगर वह कहते हैं उत्पाद तब आपका अगला प्रदर्शन उत्पाद से संबंदित होना चाहिए यदि वह कहते हैं आर्थिक स्वतंतरता तब आपका अगला प्रदर्शन आउसर से संबंदित यानि कि एक बिजनस उपर कुछ भी अच्छा है और यह बताता है कि उन्हें कुछ रूची है अधिकतर समय आपको पांच ये अच्छा मिलेंगे कोई फर्त नहीं पड़ता कि वह आपको कितने नंबर दिये थे आपको जानना है कि आप उन्हें कैसे उच्छ नंबर प्राप्त करने में सहायता कर स सकते हैं यह अगले खंड में बताया जाएगा अगर उनके नंबर अब भी कम है तब आप सिर्थ अगला प्रदर्शन को निर्धारित कर सकते हैं वह उत्पाद उप्योग करना चाहते हैं इसलिए आप उसमें मदद करें और फॉलॉप का दिन और समय निर्धारित करें और तो कुछ भी हो आप एक प्रदर्शन को और अगले प्रदर्शन को निर्धारित करें बीना कभी खत्म नहीं करें अगर आप ऐसा करते हैं तो सब खत्म हो जाएगा सुरुवात में मेरे साथ ऐसा ही हुआ था मैं किसी को आउसर दिखाने के लिए मोगा देखता था और जब इसी तरह भाँ कहते थे और वह चले जाते थे जब मैं उन्हें कॉल करने के कोशिश करता तब मैं सिर्क उन्हें परिशान कर रहा था जब मैंने खुद को बदला और कोई भी प्रदर्शन अगला प्रदर्सन निर्धारित करें भीना खत्म नहीं किया तब सब कुछ बैतर ह में था प्रोस्पेक्ट मेरा और मेरे आउसर का ज्यादा सम्मान करने लगे थे यह सब कुछ हुआ मांसिक रूप से एक छोटे से परिवर्थन की वज़े से धार्ना नमबर तीन प्रोस्पेक्ट को जोईन कराने में और चार से च्छा प्रदर्शन फॉलो अप लगते हैं MLM के इस कल्चर में लोग एक व्यक्ति पर एक बार हथोणा मारते हैं और अगर वह तुरंद जोईन नहीं करते हैं वह आगे बढ़ जाते हैं और कभी उनका फॉलो अप नहीं करते हैं कई मामलों में वह अपने खराब रवया और प्रोस्पेक्ट के साथ संबंदों को हानी पहुचाने कदम उठा लेते हैं प्रोफिस्तन समझते हैं कि एक प्रोसपेक्ट को इसमें सामिल होने के लिए ओस्तन 4 से 6 प्रदरशन लगते हैं उनका लख्षे होता है शिक्षित करना समझाना किसी को एक प्रदरशन में शिक्षित करना बहुत मुश्किल है इसलिए वह दोस्ती को मजबूत करते हैं, वह भरोसा निर्मान करने में मदद करते हैं, और लोग अपने पसंद के लोगों के साथ काम करना पसंद करते हैं. चार से च्छा प्रदर्शन औस्तन हैं जिसका अर्थ है कि प्रतेक व्यक्ति जो पहले प्रदर्शन में सामूल हुए हैं वह एक ऐसे व्यक्ति होंगे जो जो जोईन कराने के लिए दस से अधिक प्रदर्शन लेंगे आपको अभी नहीं पता कि नेटवर्क मार्केटिंग में कुछ अच्छे लोग इस अवसर में भाग लेने से पहले सालों साल प्रोस्पेक्ट हुए थे आप जल्दी में रहे लेकिन धैरे भी रखे धाना नमबर चार बेहतर परिणामों के लिए एक्सपोजर को कंडेंस करें पोजर किसी को प्रोस्पेक्ट करते हैं और आगे बढ बनाते हैं लोग हमेशा व्यस्त रहते हैं और जब आप उन्हें कुछ नया दिखाने के लिए जा रहे हैं तो उनकी रूची बनाये रखना महिक पूर्ण है सबसे अच्छा तरीका यह है कि जितना मुम्किन हो सके प्रदर्शन को करीम में रखें अगर आप धीरे चलेंगे तो आप उनकी शुरुआत एक वीडियो देखने से कर सकते हैं फिर कुछ अपते बाद उनने एक कौन्फरेंस कौल सुनने को दें फिर एक महीने बाद उन्-एक वेबिनार में बुलाएं फिर एक और महीने बाद आप उन्हें अपने डिस्ट्रिबूटर की कौल में आम धृत करें ये धीमी प्रकरिया मुश्किल है क्योंकि प्रतेक प्रदर्शन के बीच में वो अपने जीवन में विचलित हो जाते हैं। ये लगबग हर समय शुरू होने जैसा है। दूसरी और यदि आप उन्हें वीडियो देखने को देते हैं, फिर कॉन्फरेंस कॉल में सामिल करते हैं फिर उत्पाद उप्योग कराते हैं, फिर वेबिनार पर जाएं, फिर एक लाइव मीटिंग में सामिल होते हैं और ये सब एक हपते में करते हैं, आप वास्तों में उन्हें इस बारे में सोचने का उसर देते हैं कि ये उनके जीवन को कैसे बदल सकता है। वह आप पर अपतियां और सवाल फेकेगा। आप कैसे प्रतिक्रिया करते हैं, ये महत्पुर्ण है। यदि आप नक्षात्मक कारे करते हैं, तब आप उनके दिमाग में संदेह का बीज बोएंगे। यदि आप आक्रमक कारे करते हैं, तब आप उन्हें दूर कर याद रखे हमारा लक्ष शिक्षा देना और समझाना है, कोई बहस जितना नहीं है, हमारा काम अंधे लोगों को देखने में मदद करना है, जब कोई नकरात्मक सवाल उठाता है, वह कोई आपत्ती सामने रखता है, वह वास्तों में आपको अपने अंधे अस्तानों को पचा पर सिमित विश्वाज कि वह सफल हो सकते हैं दूसरा नेटवर्क मार्केटिंग पर सिमित विश्वाज वह यकी नहीं कर पाते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग उनके जीवन के लक्ष को हासिल करने में मदद करेगा मैं आपको आपत्यों को दूर करने के लिए कुछ रणनीत आप लोगों से कैसे संबंदित होते हैं लोगों से संबंदित होने का सबसे अच्छा तरीका है उन्हें बताएं कि आप भी वैसे थे जैसे वो हैं आपको भी यही संदे था यही सवाल थे यही डर था और आपने इन पर काबू पालिया आप माने या ना माने प्रोस्पेक्ट आपती जनक सवाल करता है तब आप जवाब दे मैं जानता हूँ आपको कैसा मैसूस हो रहा है मैंने भी ऐसे ही मैसूस किया था लेकिन मुझे जो यहां मिला वो आप इन सब्दों को अपनी महान सफलता के साथ उप्योग कर सकते हैं आप इसे अपनी कहानी और प्रोस्पेक्ट के आधार पर बदल सकते हैं जब प्रोस्पेक्ट को अपनी छमताओं पर कम विश्वास होता है इस तरेनी के सामान ने अपती है मेरे पास पैसे नहीं है मेरे पास समय नहीं है ये मेरे लिए नहीं है मैं सेल्समेंड नहीं हूँ, मैं किसी को जानता नहीं हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ, मैं बहुत छोटा हूँ, मेरे पास कोई अनुभाव नहीं है कुछ लोग कुछ अलगी रिष्टिकों सिखाते हैं, जहां आप खुद को स्मार्ट दिखाएंगे और प्रस्पिट को भी खूप लगेंगे आपने कहा कि आपके पास पैसे नहीं है, क्या आपके पास किवल बिल है, क्या आपके पास मुबाइल फोन है, क्या कभी आप खाने के लिए बाहर जाते हैं, आपके पास बहुत पैसा है, चलो जागो या फिर क्या आपके पास समय नहीं है, आप ऐसा जीवन और कब तक जीन चाहते हैं अगर आप अपना जीवन बदलना चाहते हैं तो आपको बदलना होगा आपको ये पढ़कर कैसा महसूस होता है अगर कोई आपसे ये कहा है कि कैसा तो कैसा महसूस होगा बहुत बुरा है ना एक बहुतर दिस्ट्रिकोन है व्यक्ति से संबंदित होना और अपनी कह जब कोई व्हibl Colin मुझे से कहता है कि मेरे पास अभी पैसे नहीं है तो मैं जवाब देता हूँ मेरे पास भी यही चुनोती थी। मेरे पास बिल का भुकतान करने के लिए परियापत पैसे नहीं थी। अपना एक वैसा है, शुरू करना है, लेकिन जब मैंने इसके बारे में सोचा, मुझे ऐसा मैसूस हुआ कि बिलों का भुकतान करने के लिए मेरे पास पर्याप्त पैसा नहीं है, तब मैं इसे भविस्य में कैसे बदलूगा, मैं पीछे रहकर ठक गया था, मैं हमेशा घवरा होता है कि आपके लिए अपने भविस्य को नियंद्रण में लेने का एक मौका है, आपको क्या लगता है कि आप ऐसा करने का राष्टा बना सकते हैं, दस पैसे नौ बार वे सहमत होंगे कि उन्हें एक राष्टा मिल सकता है, फिर सब्दों को भूल जाएं और धारना पर ध संबंदित हो गए, अब हम एक ही नाव में एक ही आशा और सपनों के साथ थे, और अगर उनसे तुलना करने के लिए मेरे पास अपनी कोई कहानी नहीं होती थी, तब मैं किसी अन्य वेक्ति की कहानी बताता था, हर स्थिति से संबंदित करने के लिए आपकी कंपनी में तब आप कह सकते हैं कि मैं जानता हूँ कि आपका क्या मतलब है, मेरा एक दोस्त है जिसको यही समस्या थी और मैं आपको उसकी कहानी सुनाता हूँ, क्या आप देख सकते हैं कि यह दृष्टिकोन किसी वेक्ति के जीवन और खुद की छमताओं पर कम विश्वास के आधार पर जोड़ी सभी आपतियों को दूर करेगा, यह धारना सरल है, सिद्ध है और परिनाम आश्चर जनक है, जब प्रस्पेक्ट को नेट्वर्ट मार्केटिंग पर कम विश्वास होता है, इस रेणी की सामाने आपतियां, क्या यह MLM है, क्या यह उन चीजों में से एक है, क् पिरामेड योजना है, मुझे MLM में कोई हुची नहीं है, मैं अपने दोस्त को परिशान नहीं करना चाहता है, आप कितना कमा रहे हैं, शुरुवात करते हैं उस डर की, जो हमारे पेशे में अधिकास लोगों के दिलों में होता है, क्या यह MLM है, या क्या यह उन चीजों म से एक है, क्या यह एक पिरामेड योजना है, मुझे MLM में कोई दिल्चस्पी नहीं है, कुछ लोग पागल हो जाते हैं, जब वो यह सवाल सुनते हैं, वे कहते हैं, पिरामेड योजना, दुनिया की हर कॉर्परेशन की तरह, सरकार की तरह, आपका मतलब यह उस तरह है, अ और सफलता नहीं मिली, या फिर वो स्वैम शामिल हुए थे, यह सिनेरियो अच्छी तरह दर्शाता है, कि 90% लोग इस तरह का सवाल पूछेंगे, बाकि उन में से ऐसे औसर के बारे में सुना है, और जल्दी अमिर बनने के वादे पर संदे हैं, यदि यह किसी भावना से इस तरह से सवाल पूछते हैं, तो मुझे पता है कि वो किसी तरह से सामिल है, इसलिए मैं कहता हूँ, एक मिनटों के, आपकी कोई कहानी है, क्या हुआ थे, क्या आप किसी नेटवर्क मार्केटिंग में सामिल हुए थे, फिर आप उन्हें अपनी कहानी बताने दे, इस से अंदर के विचार खुलेंगे, इस से उनका आकरमकता कम होगा, और आपको उनके अनुभों के बारे में कुछ सवाल पुछने की अनुमती मिलेगी, मैं आपको एक उधारन देता हूँ, मैं अपनी आमंतरन प्रकिरिया पर आता हूँ, जब प्रोस्पेक्स कहता है, कि एक मि में शामिल हुआ था, कुछ उत्पाद खरीदे थे और मेरे पैसे खराब हो गए थे, मैं पुछता हूँ, आपको क्या लगता है, कि आपकी इस सफलता का क्या करा था, वे कहते है, मेरे दोस्त ने मुझे इस में शामिल किया था, मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, और म मैंने पुछा कि क्या आपको लगता है कि नेटवर्क मार्केटिंग में खराबी है, या आप सोचते हैं कि शायद आपका समय सही नहीं है, वे कहते हैं हाँ समय सही नहीं था, मैंने ऐसे हजारों लोगों से बात की है, और सब अलग थी, लेकिन अगर आप उनसे कुछ सवाल करते हैं, और उस प्रकरिया में संबंद कायम करते हैं, तब आपके पास अच्छा मौका होगा उनकी बंद आखों को खोलने में मदद करने का, और जो अवसर आप दे रहे हैं, उसे देखने में मदद करने का, इसी के साथ आप ये बता कर उनसे संबंदित हो सकते हैं, कि आपती थी और आपने इसे कैसे दूर किया यदि कोई मेरे साथ पिरामीड सब दूप्योग करता है मैं हमेशा कहता हूँ जी नहीं पिरामीड योजना अवैद होती है और मैं कभी भी कुछ अवैद कामों में सामिल नहीं होता हूँ जो लोग बिना भावनाओ के सवाल करते हैं मैं आहम तोर पर इसका जवाब देता हूँ हाँ ये नेटवर्क मार्केटिंग है तुम इसके बारे में कुछ जानते हो मैं दुबारा सवाल करता हूँ और जवाब की प्रतिक्षा करता हूँ उनके जवाब में मैं और सवाल ताकर उनसे संबन्दित होता हूँ, और फिर मैं सवाल पूशता हूँ, आपको ऐसा क्यों लगता है कि आप अपने दोस्तों को परिशान करेंगे, या अगर आप सच में उत्पाद पर विश्वास करते हैं, तो क्या आप अपने दोस्तों को इसके बारे में बताएंगे, और आप पहले से पैसा कमा रहे हैं, तब यह जवाब देनी के लिए अच्छा सवाल है, यदि आपने नहीं कमाये हैं, तो आपका जवाब इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसमें कब सामिल हैं, कब से शामिल हैं, अगर आप बिल्कुल नहीं हैं, तो आप उन्हें बता सकते ह कि आपने अभी शुरुवात किया है यदि आप कुछ समय से काम कर रहे हैं और अभी तक बड़ा पैसा नहीं कमाया है तब आप उन्हें बता सकते हैं कि आप इसे पार्ट टाइम कर रहे हैं और अपने भविश्य के बारे में सच में उत्साहित हैं आप ये भी कह सकते हैं कि आप इस कंपनी के साथ अपने भविश्य के बारे में उत्साहित हैं क्योंकि आप जानते हैं कि चीजें बदलेंगे नहीं जब तक आप उन्हें बदलने के लिए कुछ नहीं करेंगे जवाब देने का अन्य तरीका है कि आप उन्हें अपनी कहानी ब लेकिन अगर आप इस धार्णा के साथ गए तो आपको ये सब सरल लगने लगेगा अन्य बाद जो आपको उत्साहित करनी चाहिए कि आपके पूरे करियर में आपको यही अपत्या मिलेंगी यहां कुछ नया नहीं है मैंने जो इस अध्याय में बताया है तब से यही सब है याद रखे हमारा लक्षे शिक्षित करना और समझाना यह प्रक्रिया का हिस्सा है जो लक्ष को सचाई में बगल देगा और याद रखे फॉलो आप के अंदर सबसे ज्यादा रिजल्ट्स निकलेंगे एक तरीके से जि मैं बजल्ट्स